Hi friends, this is Umang Sharma from aapka sahpathi। Friends, आज हम आ गए हैं business studies पार्ट ए के लास्ट chapter 8 पे controlling. इससे पहले वाले सेवन चैप्टर्स हमने पूरे कर लिए, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। मैंने आपसे कहा था कि अगस्त के मंथ में हम पूरा business studies कंप्लीट कर लेंगे। आप देख सकते हैं आज है डेट 16 को आपको ये वीडियोस मिल रहा है। अभी भी 14 डेज हैं हमारे पास और चैप्टर केवल अगर हम बी पार्ट की बात करें तो बी पार्ट में चैप्टर हैं केवल फाइव, तो 16 डेज में फाइव चैप्टर हम बहुत आराम से कवर कर सकते हैं। तो जल्दी से हम अपना controlling chapter स्टार्ट करते हैं और दो वीडियोस में इसको ख़त्म कर देंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज का video. स्पेशली इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले, वैसे तो मैं सारे चैप्टर्स में आपको बोलती हूँ, बट इस चैप्टर में स्पेशली बोल रही हूँ कि कॉपी पेन लेकर बैठो, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी बताने वाली हूँ जिन जो यहाँ पे डिटेल नहीं है उनकी, और मैं डिटेल, क्योंकि वो डिटेल्स आपकी बुक में भी नहीं है उतनी, तो मैं आपको यहाँ डिटेल में बताने वाली हूँ। तो आप कॉपी पेन लेकर बैठो और साथ ही साथ नोट करना। स्टार्ट करते हैं हम controlling के मीनिंग के साथ। controlling को हिंदी में नियंत्रण बोला जाता है, तो नियंत्रण का क्या अर्थ होता है? देखिए, बेसिकली हमारे पास होता क्या है, management के फाइव फंक्शंस होते हैं। प्लानिंग आप जानते हैं, ऑर्गेनाइजिंग वो भी आप जानते हो, स्टाफिंग भी आपको पता है और डायरेक्टिंग भी आपको पता है। ये चार हम कर चुके हैं। अब बात आती है सबसे लास्ट में controlling की। तो controlling क्या होता है? controlling में होता है ये चेक करना कि हमारा जो काम है वो प्लान के अकॉर्डिंग, जो हमने प्लानिंग की थी उसके अकॉर्डिंग हुआ है या नहीं हुआ है। controlling का मतलब होता है कंपेयर करना या तुलना करना, किसमें? प्लान performance में और actual performance में। प्लान performance कौन सी थी? जो हमने काम को स्टार्ट करने से पहले एक प्लानिंग की थी कि हम ऐसे ऐसे काम को करेंगे, तो उसमें आपकी जो इमेजिनेशन थी उनमें और जो actual performance है उनमें कंपेयर करना ही क्या बोलते हैं हम उसको? हम उसको बोलते हैं controlling, यानी उसको बोलते हैं नियंत्रण। अब होता क्या है, नियंत्रण में या प्लानिंग सॉरी controlling में केवल कंपेयर करना ही नहीं होता, कंपेयर करना और साथ में अगर ऐसा हुआ है कि आपके आपने जिस एम के लिए, जिस गोल के लिए आपने प्लानिंग की थी और वो प्लानिंग, वो गोल आपका पूरा नहीं हो पाया, तो साथ में ये भी चेक करना कि कहाँ कमी रह गई जिसकी वजह से हमारा गोल कंप्लीट नहीं हो पाया। तो controlling क्या होता है? पहला, हमारी प्लान performance में और हमारी जो actual performance है उनमें कंपेयर करना। कंपेयर करने के साथ साथ ये देखना कि जो कमी रह गई है वो कहाँ पे रह गई है। अगर एक एग्जांपल दूं तो जैसे आप में से किसी स्टूडेंट ने मान लीजिए जैसे प्लान किया कि इस बार मुझे 95% से अबव लेकर आने हैं, अगर उसके 95% एग्जाम में 95 की जगह उसके आएंगे मान लीजिए 93%, तो controlling का काम ये होता है कि वो कहाँ पे 2% की कमी रह गई जिसकी वजह से उसका उसने जो प्लानिंग किया था वो पूरा नहीं हो पाया।
ठीक है, इसके बाद में ये तो हमने बात की इसके मीनिंग के बारे में, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो और लिख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद में हम बात करेंगे इसकी इम्पोर्टेंस क्या होती है। controlling की जो पहला इम्पोर्टेंस होती है वो होती है ऑर्गेनाइजेशनल गोल, जिसको हिंदी में बोलते हैं संगठनात्मक लक्ष्यों की निष्पत्ति। देखो, ये हम फर्स्ट चैप्टर से लेके सेवन चैप्टर्स तक एक चीज तो पढ़ ही रहे हैं जो सब में कॉमन है कि हम किसी ना किसी गोल पर पहुँचने के लिए एक प्लान बना रहे हैं, उसको फॉलो कर रहे हैं, किस लिए? कि हम किसी लक्ष्य तक पहुँचना चाहते हैं। तो controlling का जो सबसे पहली इंपॉर्टेंस है वो क्या है, ये हमें हेल्प करता है उस गोल तक पहुँचने के लिए। क्यों? क्योंकि ये आपके प्लान performance में और जो आपकी एक्चुअल performance है उनमें कंपेयर करके आपको बताता है कि ये चीज़ हो पाएगी और ये नहीं हो पाएगा। तो फर्स्ट कौन सा हो गया, ऑर्गेनाइजेशनल गोल, हिंदी में बोलते हैं संगठनात्मक लक्ष्यों की निष्पत्ति। साथ ही साथ स्क्रीनशॉट लेते रहो। इसके बाद में सेकंड जो इम्पोर्टेंस है वो है जजिंग एक्यूरेसी ऑफ standards, जिसको हिंदी में बोलते हैं मानकों की यथार्थता को आंकना। अभी हमने ऊपर बात की कि controlling जो है वो क्या है, आपके एक्चुअल performance को और आपके प्लान performance को चेक करता है कि जो आपने सोचा था उस तरीके से काम हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसमें क्या होता है कि आपने जो चीज़ इमेजिन की है, आपने जो प्लानिंग बनाई है उसमें कंपेयर करता है। कंपेयर करने के साथ साथ ये भी नापता है, ये भी मापता है। क्या मापता है कि जो मतलब वो चीज़ पॉसिबल भी है या नहीं। बहुत सारी चीज़ें सोचने में लगता है कि हो जाएँगी लेकिन वो पॉसिबल ही नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, आप कि, आपका किसी चीज़ का प्रोडक्शन का काम है, आपके पास मशीनरीज है तीन, और उन तीन मशीनरीज से आप ज़्यादा मैक्सिमम मान लीजिए दस हज़ार यूनिट्स किसी चीज़ की बना सकते हैं। तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि अगर आप किसी से कॉन्ट्रैक्ट ले लें पचास हज़ार यूनिट्स बनाने का, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो ये डिफरेंस बताता है हमको जो हमारी प्लान performance है और जो हम एक्चुअल में कर सकते हैं उसके अंदर। इसके बाद मैं नेक्स्ट एक बार मैं पूरा दिखा देती हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारे पास इम्प्रूविंग एम्प्लॉय मोटिवेशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं कर्मचारियों की अभिप्रेरणा में सुधार। एक अच्छी मोटिवे सॉरी एक अच्छी controlling process से एम्प्लॉय मोटिवेट होता है, क्योंकि उसे उस एम्प्लॉय को ये पहले से पता होता है कि हमको क्या करना है। मतलब उसको पहले से पता है, उसको पहले से इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि आपको क्या करना है, और साथ में उसे ये पता होता है कि अगर वो सेम उस process से काम करता है तो वो कहाँ पहुँच सकता है। मतलब अभी वो जिस पोजीशन पे है, या तो उसकी पोजीशन बढ़ जाएगी, उसका प्रमोशन हो जाएगा, या फिर उसकी सैलरी बढ़ जाएगी। तो ये सारी चीज़ों से क्या होता है, जो एम्प्लॉय होता है वो हमेशा सेल्फ मोटिवेटेड रहता है। तो controlling जो है वो एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करने का भी काम करती है।
इसको एक बार पढ़ लेते हैं। एक अच्छी नियंत्रण प्रणाली में कर्मचारियों को पहले से ही यह ज्ञात होता है कि उन्हें क्या करना है तथा उनसे किस कार्य को करने की आशा की जा रही है। उनको पता होता है कि उनके जो आ, उनके जो मैनेजर्स हैं वो उनसे क्या चाहते हैं, और अगर आप वही सेम चीज़ उनको करके देते हो जो वो आपसे चाहते हैं तो क्या होता है, वो आपको प्रमोट करते हैं, आपकी सैलरी इंक्रीमेंट होते हैं या फिर आपको बोनस मिलते हैं, इन सब इस तरीके की चीज़ें मिलती हैं, तो एम्प्लॉय क्या होता है, मोटिवेट होता है। उसके बाद में इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है controlling process, इसको हिंदी में बोलते हैं नियंत्रण प्रक्रिया। ध्यान से समझना, पांच हैं यहाँ पे, पांच स्टेप्स दिए हुए हैं। ये पांच जो स्टेप है, पहली चीज ये कि ये सारे इन्हीं सीरी इन्हीं सीरियल में लिखे जाएंगे। जो फर्स्ट पे है वो आपको फर्स्ट नंबर पे लिखना पड़ेगा, सेकंड वाला सेकंड पर ही, थर्ड थर्ड पर ही आएगा, फोर्थ वाला फोर्थ पर और फिफ्थ वाला फिफ्थ पर। इनको आप अपने मन से ऊपर नीचे नहीं कर सकते। जैसे इंपॉर्टेंस के पॉइंट थे वो आप अपने मन से ऊपर नीचे कर सकते थे, लेकिन controlling के process आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते। स्टार्ट करते हैं, साथ में लिखते रहना, मैं एक एक को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। फर्स्ट वाला है हमारे पास सेटिंग performance standards, इसको हिंदी में बोलते हैं निष्पादन मानकों का निर्धारण। जब भी हम किसी काम को पूरा करने के लिए स्टैंडर्ड सेट करते हैं, यानी मानक को सेट करते हैं या मानक बनाते हैं, उन तो वो कैसे होने चाहिए, वो अचीवेबल होने चाहिए। दूसरी चीज़, समझने में आसान यानी अंडरस्टैंडिंग करने में इजी होने चाहिए और उनका टाइम सही होना बहुत ज़रूरी है। अचीवेबल होने चाहिए से मतलब ये है कि आप कोई ऐसे स्टैंडर्ड तो सेट नहीं कर रहे हो जिनको आप एम्प्लॉयज कित, वर्कर्स कितना भी काम करें, एम्प्लॉय कितना भी काम करें तो भी उसको अचीव ना कर पाएँ। अगर आपने ऐसे स्टैंडर्ड सेट कर दिए तो इससे आपका जो एम्प्लॉय है या आपके जो वर्कर्स हैं वो क्या होंगे, डिमोटिवेट हो जाएंगे। अंडरस्टैंडिंग करने में इजी होने चाहिए, इसका मतलब ये है कि उनको अंडरस्टैंडिंग, उनको समझने में आपने जो भी वो बनाए हैं, मानक तैयार किए हैं, वो समझने में आसान होने चाहिए, तभी वर्कर उन्हें आसानी से समझ के पूरा कर पाएगा। टाइम उनका टार सही होना चाहिए, इससे मतलब ये है, मान लीजिए किसी सामने वाली कंपनी ने आपको कोई ऑर्डर दिया है, आपने अब कंपनी एम्प्लॉयज़ को टाइम कम दिया और ऑर्डर बड़ा बड़ा दे दिया। अब उसमें क्या होगा, वो कितना भी काम करे अगर उसमें उतने टाइम में उतना बड़ा ऑर्डर पॉसिबल ही नहीं है तो इससे भी वो डिमोटिवेट होगा। या फिर ये भी ना हो जाए हो जाए कि काम पंद्रह दिन का काम आप वर्कर्स को बीस या पच्चीस दिन में करने के लिए दे रहे हो, ये भी दिक्कत वाली बात है। क्यों? क्योंकि इससे एम्प्लॉयज क्या रहेंगे, फ्री रहेंगे, पंद्रह दिन में वो काम कर लेंगे कि बाकी के दस दिन बैठे रहेंगे, उनके पास कोई काम ही नहीं होगा। उसके बाद में सेकेंड है हमारे पास Measurement of actual performance, वास्तविक निष्पादन की माप। क्या करना है हमें, मैंने सबसे स्टार्टिंग में बताया था, हमें ध्यान रखना है कि जो हमारी इमेजिनेशंस थी, जो हम प्लान कर रहे थे उसमें और हमारी जो actual performance है यानी जो वास्तविक निष्पादन है उनमें कितना डिफरेंस है, उनको मेजर करना है। अगर एक महीने में 2000 यूनिट्स बनाई जा सकती हैं तो हमारी इमेजिनेशन इतनी ही होनी चाहिए। 2000 का मतलब हो गया 1900 से लेकर 2100 तक भी हो सकती हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि एक महीने में 2000 यूनिट्स बनाई जा सकती हैं लेकिन आप इमेजिन कर रहे हो कितना, 5000 यूनिट्स का, तो वो पॉसिबल ही नहीं है। तो क्या होगा, मेजरमेंट ऑफ actual performance. उसके बाद में थर्ड है हमारे पास comparison of actual performance with standards, जिसको हिंदी में बोलते हैं मानकों की वास्तविक निष्पादन की तुलना। अब देखो हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे तो हमने पता लगाया सेकंड वाले में कि हमारी actual performance में और हमारी प्लान performance में डिफरेंस कितना था। यहाँ पे हम क्या करेंगे, उनकी तुलना करेंगे साथ में, यानी कंपेयर करेंगे, साथ ही रीजन का भी पता लगाएंगे। हम हमने जो स्टैंडर्ड सेट किए थे किसी काम को करने के लिए, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हमारी actual performance में और प्लान performance में कंपेयर कर रहे हैं। साथ में अगर हमारा वो एम पूरा नहीं हो पा रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे हम रीजन भी पता करेंगे कि क्या ऐसी प्रॉब्लम थी जिस वजह से हमारा टारगेट पूरा नहीं हो पाया। इसके बाद में नेक्स्ट है एनालाइजिंग deviation, इसको हिंदी में बोलते हैं विचलकों का विश्लेषण। इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, पहला है क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल, उसके बाद में और सेकेंड है management बाय एक्सेप्शंस। और हिंदी में फर्स्ट वाले को बोला जाता है जटिल बिंदु नियंत्रण, जटिल बिंदु नियंत्रण, और सेकंड वाले को बोला जाता है अपवाद द्वारा प्रबंध। हाँ, तो देखो जो फर्स्ट वाला है क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल यानी जटिल बिंदु, इसमें क्या होता है, हम ऐसे कीवर्ड्स को देखते हैं या ऐसे की एरियाज को चेक करते हैं जिनका बिजनेस पर बहुत ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे एक एग्जांपल के साथ समझाती हूँ, आप हमारे किसी चीज का गुड्स का प्रोडक्शन है, ठीक है, हम किसी के गुड्स के प्रोड्यूस करते हैं, तो जब हमारे गुड्स प्रोड्यूस करने पर इस, इस बार पांच रुपए बढ़ गए, ठीक है, और पांच रुपए ही बढ़े किस पे, पोस्टल चार्जेस पे। हम जो सामान भेज रहे हैं उसमें पोस्टल चार्जेस लगते हैं, पोस्टल चार्जेस पे भी पांच रुपए बढ़े।
तो इनका मानना ये है कि हम प्रोडक्शन का जो हमारे पाँच रुपए बढ़ रहे हैं हमें उस पर ध्यान देना चाहिए, न कि पोस्टल चार्जेस पर। पोस्टल चार्जेस पर क्यों चार्ज नहीं करना चाहिए यार, वो तो गवर्नमेंट की स्कीम पर बढ़े हैं या आ, तो उसमें हम कुछ कर नहीं सकते, हमारे हाथ में कुछ है नहीं। पहली चीज। दूसरी चीज कि पोस्टल चार्जेस तो चार्ज किए जाते हैं सामने वाली पार्टी से जिसके पास सामान पहुंच रहा है, तो उस पर तो हमारा ना तो कोई कंट्रोल है और ना ही उससे हमें कोई लेना देना होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जिस चीज पर कंट्रोल ना हो उसे छोड़ देना चाहिए। ऐसे एरियाज को देखो जिन पर हमारा कंट्रोल नहीं है, उनके बारे में सोचना छोड़ दो, क्योंकि उन पे क्या है सिर्फ टाइम वेस्ट होता है। तो आपको ध्यान सिर्फ उन की पॉइंट्स पे देना है जिन पर आप कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट है management बाय एक्सेप्शन, जिसको हिंदी में बोल जा-, बोला जाता है अपवाद द्वारा प्रबंध। इसमें क्या होता है कि इनका मानना यह है कि अगर आप सब कुछ कंट्रोल करने की कोशिश करोगे, सारी चीजें कंट्रोल करना चाहोगे बिजनेस में, तो आप कुछ भी कंट्रोल नहीं कर पाओगे। तो इनका यह बोलना है कि आप चीजों की लिमिट को सेट करो। जैसे आपने वो सोचा कि मैंने मेरे प्रोडक्शन में अगर दो रुपए से ऊपर जाएगा, मतलब रेट अगर बढ़ेगी, इंक्रीज होगी, अगर दो रुपए से ऊपर जा रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, इतना तो होता रहता है ना कि जैसे मान लीजिए आपका कपड़े का, आप कपड़े प्रोड्यूस कर रहे हो तो रॉ मटेरियल पे थोड़ा पैसा बढ़ गया तो उससे दो तीन रुपए का अंतर अगर आ रहा है तो आपको उसके लिए ज़्यादा टेंशन लेनी नहीं चाहिए। अगर आप लिमिट सेट करो कि दो से ऊपर बढ़ेगा, तीन रुपए बढ़ेंगे, चार रुपए बढ़ेंगे, तो मैं उसके लिए फिर आगे एक्स्ट्रा एफर्ट्स देना कि भाई कहाँ बढ़ रहा है, चीज़ों को चेक करना स्टार्ट करूंगा। तो आपको क्या करना है, लिमिट सेट करनी है कि मुझे यहाँ तक अगर थोड़ा ऊपर नीचे होता है, बिल्कुल सेम उसी पैटर्न पे तो चीज़ें नहीं चल सकती ना, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो आपको उसके लिए टेंशन नहीं लेनी है, ज़्यादा ऊपर नीचे होता है तो हमें उसके लिए काम करना है। उसके बाद में लास्ट है टेकिंग corrective actions, हिंदी में बोलते हैं सुधारात्मक कार्यवाही करना। यहाँ तक हम क्या कर रहे थे, जो प्रॉब्लम्स आ रही थी, जो हमारे डेविएशंस थे, जहाँ पर हम यहाँ तक अपनी गलतियां ढूंढ रहे थे, अब उन गलतियों पर क्या है काम करना स्टार्ट करना है। वो जो एक्चुअल performance और प्लान performance के बीच का डिफरेंस है उस पर अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, काम करना शुरू करेंगे। तो ये इसकी सबसे लास्ट process है। आपको ये याद रखना है कि ये सारे इसी वाले सीरीज से आपको लिखने हैं, इनको आप अपनी मर्जी से ऊपर नीचे मत करना। नेक्स्ट यानी कल जो वीडियो आपको मिलने वाली है उसमें हम पढ़ेंगे relationship between planning and controlling. मिलेंगे कल के वीडियो में। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करो, तभी मुझे पता चलेगा कि आप कितने बच्चे मेरे वीडियोस देख रहे हैं, है ना। चलो okay, bye bye, thank you so much.